नमस्कार सभी भाइयों का Hindustan dairy farm यूट्यूब channel पर बहुत बहुत स्वागत है। और आज एक बार फिर से जो मुर्रा नस्ल अपने हरियाणा के अंदर पचरम लहरा रही है उसी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं जो झोटी है उसके मालिक के नाम बता देता हूँ, जिसका नाम है मिस्टर मंजीत, और जो बिलोंग करते हैं सिंघवा खास से, परंतु उनका जो फिलहाल रजिस्टेंस है वो हिसार के अंदर है। आज उन्हीं के बारे में बात करेंगे कि एक भैंस ने उनकी ज़िंदगी को किस तरह बदल दिया है। एक बार मैं फिर से उनका जो एड्रेस है वो आपको कंफर्म कर देता हूँ। जो वैसे तो बिलोंग करते हैं सिंघवा खास से, परंतु फ़िलहाल हिसार के अंदर डेयरी कर रखी है। और उस भैंस ने उनकी ज़िंदगी को किस तरह बदल दिया आज उसके बारे में बताएंगे। और जो सामने आपको झोटी दिख रही है ये उसी की ही बेटी है। सबसे पहले तो किसान भाइयों, बात शुरुआत कहाँ से हुई कि एक किसान को एक भैंस की ज़रूरत थी और उन्होंने संपर्क किया मिस्टर मंजीत से, और मंजीत भाई ने उनको एक भैंस दिलवा दी। उनके घर जाने के बाद जो उनका नया मालिक बना उस भैंस का, उनको ये भैंस पसंद नहीं आई और उन्होंने वापस उस भैंस को कर दिया। और मंजीत भाई ने उसको उनके असली मालिक के पास न वापस डालकर उनको खुद अपनी जेब से वापस रुपए दे दिए और उस भैंस को खुद रख लिया। और जब उस भैंस ने अपना जो परफॉर्मेंस देने लगी तो जब लोग उनकी तरफ देखते रह गए कि जो भैंस है वो कोई भैंस नहीं एक चीज़ है। और जो भैंस ने सी I R B के अंदर रिकॉर्ड करवाया दूध 21 किलो 87 ग्राम, और जो गंगवा कंपटीशन में जब भैंस लगी थी तो वहाँ पर भैंस ने 24 किलो कुछ ग्राम ही रिकॉर्ड करवाया था। और जो आप इस जो उसकी कटड़ी है उसकी एक बार हाइट लेंथ वेट देख लीजिए। और जो उसकी माँ फ़िलहाल थोड़ी ड्राई हो रखी थी इसलिए वीडियो उनकी नहीं दिखा रहे हैं, क्योंकि एक जो चैम्पियन पशु की चैम्पियन की तरह ही तैयारी होने पर उसकी जो वीडियो डालनी चाहिए। वैसे जो हम कह सकते हैं कि भैंस को बिल्कुल ऐसे नहीं दिखाया जा सकता। और जो आप बात करेंगे कि उन्होंने भैंस को खुद के पास रखा और जो आज उनका मालिक है वो उसको साढ़े तीन लाख रुपए में लेने के लिए बेताब है, परंतु जो मंजीत भाई ने यह कह दिया कि किसी भी कीमत पर इस भैंस को वो अपने से दूर नहीं करेंगे। और भैंस ने उनको बहुत ही लाखों रुपए इनाम जीत कर दे दिया। और जो अपने करनाल के अंदर भी जो कंपटीशन हुआ था उसमें भी भैंस थर्ड नंबर पर आई थी। और आपको एक बात और बता देता हूँ कि मंजीत भाई ने स्पेशल मैसेज कहा है कि भाई साहब भैंस चाहिए आप रख लो दो, परंतु रखो ऐसी क्वालिटी की जो केवल दसों के बराबर आपको प्रॉफिट दे दे। और जो आप वीडियो के अंदर छोटा बच्चा अंकुश देख रहे हैं, ये भी जो भैंसों से बहुत ज़्यादा प्रेम करता हुआ और भाई मंजीत भी आपको बिल्कुल साफ दिखाई दे रहे हैं। ये झोटी आप तैयार कर रखी है जो ब्याने में केवल 20 या 25 दिन इसके बचे हुए हैं। इसकी भी जो डिलीवरी पर दूध की आपको वीडियो ज़रूर दिखाएंगे टाइम आने पर। और दोस्तों आपसे एक बात मैं भी कहना चाहूँगा कि जो भी भाई डेयरी फार्मर या किसान डेयरी सेक्टर की ओर आने लग रहे हैं, उनका बार बार धन्यवाद है कि जो उनके सहयोग से ही आज हरियाणा धीरे धीरे डेयरी सेक्टर के अंदर आगे बढ़ता जा रहा है। और थोड़ी देर के लिए आप इस झोटी को देख लीजिए, बिल्कुल मैं थोड़ी देर कुछ नहीं बोलूँगा। और भाई मंजीत आपको इसको चला कर दिखा रहे हैं। और कुछ भाइयों के दिल में शंका रहेगी कि ये वाइट पट्टा किस लिए बांध रखा है, तो मैं बता देता हूँ कि ये एक ब्यूटी कंपटीशन में चौथे नंबर पर रही थी, उसलिए ये भाई साहब ने इन्होंने बांध रखी है। और जो वेट में, हाइट में, लेंथ में बिल्कुल तैयार है। और जैसे ही इसकी डिलीवरी हो जाएगी आपको इसकी वीडियो दिखाई जाएगी और या ब्याने की तैयारी कर रहे होगी जब भी दिखाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को subscribe करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।